आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है तो आज का टॉबिक हमारा फ्रैक्शन को हम कैसे एजिली हम एड कर सकते हैं या सब्टैट कर सकते हैं ठीक है तो यह तो एक नॉर्मल सा लिखाया रहना है जिसले आप एक्जांपल लेखें आपको एक्जांपल बताओं आपको है ठीक है इसको इससे मल्टिप्लाय करना है इसको इससे मल्टिप्लाय करना है तो घेंगे तो इंदोने का मल्टिप्लिकेशन कितना हो गया दैट इस yak को one से multiply करना कितना हो गया eight 20 में plus symbol 7 को 1 से multiply कितना हो seven 87 15 15 15 56 that is your answer कितना easy बहिए one by two को one by four में जोडना है 4 और 2 का multiply कितना हो गया that is eight ठीक है 2 को एक से multiply करना कितना हो गया 2 4 को एक से multiply करना कितना हो गया 4 बीच में plus का symbol है 4 दो 6 छे चे वर दो 8 अब इसको multiply कर लिजा अब 2 तेहीं 6 और 2 चको 8 that is 3 by 4 is the answer अगर मैं आपसे कहूं आपको 1 by 6 में से 1 by 3 घटाना है तो आपको simple सभी करना है कितना हो गया 6 तरह 18 ठीक है अब 6 में का multiply करें कितना आगए 6 बीच में जैंबल माइनस तीन में का multiply करें कितना आगए 3 छे में 3 गया 3 और यह हो गया 18 तीन चंग अठारा that is 1 by 6 कितना easy है आप एक example और ले सकते हैं जैसे आपको मैं आपसे कहूं आपको जोना साथ बटे दो को में एक बटे चार को ठीक है तो दोनों का multiplication कितना हो गया चार और दो चार दो नहीं 8 ठीक है अब दो में एक का multiply कर यह कितना हो गया दो बीच में प्लस का पंदरा वाई 4 इस और आप चेक कर सकता है तो बहुत ही easy तरीका है आपके exam के लिए ठीक है अगर आपको नहीं पता था तो आज आप सीख लेंगे आप कभी भूलेंगे नहीं काफी easy तरीका है अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है रिवाइस करते हैं ताकि आप कभी भूले ना ठीक है आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो like जरूर करें comment जरूर करें और study heart को subscribe जरूर करें ठी क्योंकि अगर आप उस पर click करेंगे तभी आपको वीडियो का notification मिलता रहेगा तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा thank you for watching बहुत सारे वीडियो जभी और आने वाले thank you for watching